बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आपके यूट्यूब चैनल में स्टे विथ मी में और वैकेंसी आ रखी है बैंक में। जी हाँ, बैंक की एक बम्पर वैकेंसी है, तो इसके बारे में डिटेल में देखने वाले हैं कहाँ कितनी वैकेंसी, ईच एंड एवरीथिंग, कैसे आपको एग्जाम देना है, आप एक पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हो, दो दो पोस्टों पे एक साथ अप्लाई कर सकते हो, सारी की सारी चीज़ें, मतलब एजुकेशन क्वालिफिकेशन, उम्र की सीमा, हर चीज़ देखने वाले हैं। तो आपको बस करना कुछ नहीं, बस वीडियो देखना है शुरुआत से अंत तक, बने रहिए मेरे साथ में। देखिए ये जो वीडियो है, वीडियो नहीं, जो ये वैकेंसी, ये IBPS द्वारा, जिसे कहते हैं IBPS का मतलब institute of banking personnel selection द्वारा ये वैकेंसी जारी की गई है। और ये जो वैकेंसी है इसमें बैंक में भर्ती होगी। कौन कौन सी bank? Regional rural bank, RRBs के नाम से जिसे जाना जाता है। तो ये जो वैकेंसी है, अगर आप मोटे तौर पर देखें तो ये वैकेंसी जो है ना आरआरबी मतलब बैंक में आपकी ये वैकेंसीज हैं। और बैंक में दो पदों पर वैकेंसी है, एक ग्रुप ए का पद है, एक ग्रुप बी का पद है। ग्रुप ए का क्या होता है कि ऑफिसर्स जैसे होते हैं, मतलब group A, group B, group C, group D, इन चार कैटेगरी में नौकरियों को बांटा गया है। तो जो टॉप वन पे आते हैं, नंबर वन पे आते हैं, उन्हें बोलते हैं ग्रुप ए के अफसर बोलते हैं। तो ग्रुप ए के अफसर पे वैकेंसी है और दूसरी है ग्रुप बी के अफसर पे वैकेंसी है, ठीक है। ये भी नॉन गेस्टेड टाइप के होते हैं। तो इसमें scale one, scale two, scale three, मतलब जो ग्रुप ए की वैकेंसी उसमें भी तीन तरह की वैकेंसी है और जो ग्रुप बी की वैकेंसी उसमें सिर्फ एक तरह की वैकेंसी है, जिसे आप कहेंगे ऑफिस असिस्टेंट या मल्टीपर्पज भी आप कह सकते हैं, मल्टीपर्पज में वैकेंसी, ऑफिस असिस्टेंट में वैकेंसी, ठीक है। तो हम इसके बारे में देखते हैं डिटेल में आगे चल के, ठीक है। तो इसी तरह से जैसे आप ग्रुप ए की वैकेंसी है तो उसमें आपकी ग्रुप ए का एक बड़ा पद है तो उसमें वैकेंसी थोड़ी सी कम रहेंगी और इसमें जो है ना आपकी सैलरी ज़्यादा रहने वाली है। करीब करीब आपकी सैलरी अगर मैं बताऊँ तो पैंतालीस हज़ार रुपये पर मंथ के आसपास आपकी इसमें सैलरी होने वाली ग्रुप ए के अवसर में। और जो ग्रुप बी की वैकेंसी, इसमें आपकी सैलरी जाएगी करीब करीब वही आपकी तीस से तीस हज़ार से बत्तीस हज़ार पर मंथ के हिसाब से आपकी सैलरी इसमें जाने वाली है। हम शुरुआती सैलरी की चर्चा कर रहे हैं। इसके अलावा जो भी बैंक आपको अलाउंसेस देती है वो सारी चीज़ें आपकी अलग से है, जो फैसिलिटी देती है आपको वो सारी चीज़ें आपकी अलग से, ठीक है। अब देखो, अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, सारी मुख्य बातें इसमें देखते चलते हैं। आगे बढ़ने की श्रृंखला में हम जैसे ही आगे करते हैं तो इसमें आपको देख पा रहे हैं जो आपकी वैकेंसी ग्रुप ए अफसर्स में है वो स्केल वन टू थ्री की और ग्रुप बी में जो ऑफिस असिस्टेंट की है और ये मल्टीपर्पज़ की आपकी है। तो देखो इसका हम थोड़ा सा आपको एग्जामिनेशन पैटर्न इसमें बताते हैं कि जो स्केल वन की ये पोस्ट है ग्रुप ए की, इसमें आपके होंगे पहले प्री एग्जाम होगा, ठीक है, फिर इसके बाद आपका मेंस होगा, ठीक है, फिर इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो इसमें तीन प्रक्रिया हैं। इसके बाद जो ग्रुप बी का आपका है इसमें आपका एक प्री एग्जाम होगा, फिर इसके बाद आपका मेंस होगा, ठीक है। जो ऑफिस असिस्टेंट का उसमें मेंस एग्जाम के नंबरों के आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, ठीक है। और जो आपका ये ग्रुप एक है इसमें आपके मेंस और आपके इंटरव्यू दोनों के नंबर जोड़ के दोनों के नंबरों के आधार पर आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। ये इसका कुछ एग्जाम प्रोसेस है। हम इसके सिलेबस के बारे में जो जानकारी है वो डिटेल में आगे हम आपको देने वाले हैं। अब देखो जो ये आरआरबी में जो ये वैकेंसी है, इसमें कौन कौन सी बैंक इसमें शामिल है, आप यहाँ से देख सकते हैं कई सारी बैंकों के नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं, ये सारी बैंक इसमें शामिल हैं। अगर आप इसे क्लियर करते हैं तो आपको इन सारी बैंकों में काम करने का एक शुभ अवसर आपको प्रदान होगा। थोड़ा सा देख लीजिए, कई सारी बैंक हैं लगी पड़ी है, पंजाब ग्रामीण बैंक, पूर्वांचल बैंक, ये बैंक, ठीक है, उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक, ये सारी बैंकें हैं। तो ये सब में आपको जो है ना नौकरी करने का अवसर मिलेगा। क्राइटेरिया की तरफ चलते हैं तो सबसे पहले जो eligibility क्राइटेरिया आता है, कोई एक भारत का कोई भी नागरिक, भारत का कोई भी नागरिक इसमें फॉर्म भर सकता है। अगर आप नेपाल के हैं तब भी भर सकते हैं, भूटान के हैं तब भी नहीं भर सकते हैं। तिब्बतन रिफ्यूजी हैं, अगर आप, रिफ्यूजी का मतलब होता है शरणार्थी, अगर आप तिब्बत से भारत आए शरणार्थी के तौर पर तब भी आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं। उम्र सीमा की बात करें, आपकी उम्र सीमा की गणना एक छः दो हज़ार उन्नीस से की जाएगी। एक छः दो हज़ार उन्नीस का मतलब होता है एक जून, एक जून 2019 से आपकी उम्र सीमा की गणना की जाएगी। अब देखो, अगर आप ऑफिसर ग्रेड थ्री, जो कि सबसे बड़ा इसमें ग्रेड है, सीनियर मैनेजर आप इसमें बनाए जाएंगे, एक बेहतरीन पेमेंट सुख सुविधाएं आपको मिलेंगी, जाहिर सी बात काम भी आपको ज़्यादा ही करना पड़ेगा, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपकी ज़्यादा होंगी, ठीक है। तो इसमें जो आपकी उम्र सीमा है, आपकी उम्र सीमा 21 से 40 साल के बीच में होनी चाहिए, 21 से 40 साल के बीच में होनी चाहिए। ये जनरल कैटेगरी के लिए है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी में आते हो, मतलब S C, S T, O B C, physically handicapped, भूतपूर्व फौजी में आते हो, तो आपको क्रमशः उम्र सीमा में छूट मिलेगी। आगे देखेंगे इसके बारे में। तो उम्र सीमा हम जान गए। तो आप अगर अब देखना चाहते हैं, देखना चाहते हैं डेट ऑफ बर्थ, तो आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है इन दोनों डेटों के बीच में पड़नी चाहिए, ठीक है। आगे देखेंगे जो अफसर ग्रेड टू मैनेजर की जो पोस्ट है, इसमें आपकी उम्र सीमा 21 से लगा के 32 के बीच में होनी चाहिए। आपकी डेट ऑफ बर्थ इन दोनों डेटों के बीच में पड़नी चाहिए। अब इसके बाद जो स्केल वन की आपकी उसके देखेंगे, इसके स्केल वन आप असिस्टेंट मैनेजर बनाए जाएंगे, आपकी उम्र सीमा 18 से 30 साल के बीच में होनी चाहिए और उम्र सीमा की गणना सेम वही 1 जून 2019 से की जाएगी। आपकी डेट ऑफ बर्थ इन दोनों डेटों के बीच में पड़नी चाहिए। अब एक इंपॉर्टेंट जो लास्ट है, असिस्टेंट मल्टीपर्पज के लिए देखेंगे तो आपकी उम्र सीमा 18 से 28 के बीच में होनी चाहिए। आपकी उम्र सीमा की गणना इन दोनों डेटों के बीच में पड़नी चाहिए, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है इन दोनों डेटों के बीच में पड़नी चाहिए। इन केस अगर आप जो है ना रिजर्व कैटेगरी में आते हो तो आपको देखिए छूट मिल रखी है। अगर आप एस सी एस टी से आते हो तो पाँच साल की छूट, ओ बी सी से आते हो तीन साल की छूट, फिजिकली हैंडीकैप्ड तो दस साल की छूट, अगर आप जो है ना भूतपूर्व फौजी, फौजी हो तो आपको जो है ना तीन साल की छूट मिलेगी, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब हम थोड़ा सा आगे देखेंगे तो इनमें छूट का मतलब ये क्या होता है। आप देखो भूतपूर्व फौजी है तो तीन साल की छूट से उसका अभिप्राय क्या है मैं आपको बता दूं। अगर कोई मेरा वीडियो कोई ऐसा भूतपूर्व सैनिक देख रहे हैं जो है ना इसमें काम करना चाहते हैं, तो उनकी जो नौकरी हो गई मान लीजिए उनकी नौकरी जो है ना, जो भी उनकी नौकरी होती है 20 साल 25 साल की, तो नौकरी के बाद उन्हें 30 साल 3 साल की छूट मिलेगी। ऐसा नहीं कि जब वो भर्ती हुए तो तब से उन्हें 3 साल की छूट दे दी गई तो, तो वो ओवर एज हो जाएंगे। तो जो उनकी नौकरी हुई है उसे अनकाउंट कर दिया जाता है। आपकी जो भी उम्र है फ़र्क नहीं पड़ता है, आपको 3 साल की छूट मिलने ही मिलने वाली है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ और, इसमें मैक्सिमम age limit है 50 साल। अगर आपकी उम्र 50 साल हो चुकी तो आपके लिए इसमें कोई छूट नहीं मिलने वाली है, ठीक है। विडोज एंड डाइवर्स होन, मतलब कि अगर विडोज हो हैं तो और डाइवर्स अगर हो चुका है, डाइवोर्स अगर हो चुका है तो भी उनको जो है ना छूट इसमें मिलने वाली है। 9 साल की आपको छूट मिलने वाली है, ठीक है। अगर आप जो है ना जम्मू एंड कश्मीर के रहने वाले हैं ड्यूरिंग द पीरियड जो है ना person ordinary domicile state Jammu during the period एक एक से, अगर इस पीरियड के आपके रहने वाले हैं, ठीक है, तो आपको 5 साल की छूट मिलेगी। इस पीरियड से अगर आप रहने वाले हैं। पर्सन अफेक्टेड जो उन्नीस सौ चौरासी में जो राइट्स हुए थे, अगर आप उनके शिकार हुए तो भी आपको 5 साल की छूट मिलने वाली है। तो इस तरह हमने छूटों के बारे में बात कर ली थी। जो बच्चे अगर इसमें हैं तो आप छूट इसे ले सकते हैं। थोड़ा सा और आगे देखेंगे तो रिजर्वेशन के बारे में हमने देख लिया। फिजिकली हैंडीकैप्ड को भी जो है ना इसमें रिजर्वेशन दे रखा था, तो गाइडलाइंस आप अगर पढ़ना चाहें तो इसमें पढ़ सकते हैं। एक्स सर्विसमैन के बारे में यहाँ पर लिख रखा है, तो आप एक्स सर्विसमैन अगर आप हैं तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। हमने वैसे इसके बारे में डिटेल जानकारी आपको दी दी है। देखिए यहाँ पर छूट है, जो इकोनॉमी वीकर सेक्शन जो 10% जनरल का रिजर्वेशन है, ये 10% है और ये सिर्फ जनरल वालों को मिलेगा। तो अगर आप बिलोंग करते हैं, इसमें कुछ कैटेगरी हैं, अगर आपकी जो है ना परिवार की जो मुख्य इनकम है वो 8 लाख रुपए से कम है और आपके 5 एकड़ एग्रीकल्चर जो लैंड है उससे कम है, रेजिडेंशियल मतलब रहने योग्य आपका फ्लैट है वो 1000 स्क्वायर फीट से कम है, ठीक है, और जो आपका फ्लैट है यार्ड्स में अगर 100 स्क्वायर फीट से रेजिडेंशियल प्लॉट 100 स्क्वायर यार्ड्स में अगर आप इससे कम है म्यूनसिपॉलिटी के केस में और गांव देहात के केस में आपका 200 से है, तो अगर आपसे घर इतने से कम है, आपके पास एग्रीकल्चर लैंड 5 एकड़ से कम है और आपकी परिवार की सालाना आय 8 लाख रुपए से कम है, तो आप अपना सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। जो आपकी अथॉरिटीज़ हैं जैसे कि तहसीलदार वगैरह हो गई, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो गया, आप इनसे सर्टिफिकेट ये बनवा सकते हैं और इसका इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि आपको इसमें छूट मिलने वाली है। अब देखते हैं इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो कि बड़ी महत्वपूर्ण है। एक बात इंपॉर्टेंट मैं आपसे बता दूं कि आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो 4 जुलाई 2019 से मांगी गई है। कहने का मतलब ये हुआ, अगर आपका ग्रेजुएशन का रिजल्ट 4 जुलाई 2019 के पहले पहले आ चुका है, कहने का मतलब ये हुआ कि जिन्होंने इस साल ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर के एग्जाम दिए थे, बैचलर डिग्री के एग्जाम दिए थे, तो वो बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जिनके हाथ में 4 जुलाई से पहले पहले का अगर रिजल्ट है तो आप अप्लाई कर सकते हो, नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। अब इसमें देख लेते हैं सबसे पहले ऑफिस असिस्टेंट जो मल्टीपर्पज जो पोस्ट है, ये ग्रुप बी की जो पोस्ट है, इसके लिए आपको सिर्फ एक बैचलर डिग्री चाहिए। बैचलर डिग्री चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में, मतलब कला, साहित्य, अर्थविज्ञान जो भी है, किसी भी एक चीज़ में आपकी होनी चाहिए। और Proficiency in local language as prescribed by the RRB. आप जिस आरआरबी के लिए फॉर्म भर रहे हो, जिस बैंक के लिए फॉर्म भर रहे हो और जहाँ वो बैंक है जहाँ है तो उसकी लोकल लैंग्वेज, जैसे आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हो तो आपको कम से कम हिंदी आनी चाहिए अगर आप उत्तर प्रदेश में अपनी तैनाती लेना चाहते हो, और आपको जो है ना कंप्यूटर का ज्ञान है तो आपको वरीयता दी जाएगी और यहाँ पर कोई एक्सपीरियंस की दरकार नहीं है, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे देखेंगे, ऑफिस ये है अपनी स्केल वन की असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट है। इसमें आपको बैचलर डिग्री चाहिए, ठीक है, फ्रॉम एयर किसी भी यूनिवर्सिटी वगैरह से जो रिकॉग्नाइज्ड हो, और प्रेफरेंस दिया जाएगा अगर आपके पास जो डिग्री है तो एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री से, एनिमल हस्बेंड्री से अगर है तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी, और यहाँ पर भी किसी एक्सपीरियंस की दरकार नहीं है। तो इन दो पदों पर ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज और officer scale one assistant manager के पद पर कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगेगा, सिर्फ बैचलर डिग्री वाले बच्चे अप्लाई कर पाएंगे। तो बहुत सारे बच्चे इसके लिए एप्लीकेबल हैं, ठीक है। तो अब एक बात मैं आपको और बता दूं कि अब यहाँ से एक्सपीरियंस की दरकार हो जाती है क्योंकि ये बड़े पद होने लगते हैं धीरे धीरे। Officer scale two general banking officer manager, ठीक है, तो इसके लिए आपको बैचलर डिग्री होनी ही होनी चाहिए, ठीक है, विद ए मिनिमम। अब इसमें देखो परसेंटेज भी लगा दिया कि पचास परसेंट मिनिमम आपके नंबर भी होने चाहिए और साथ में दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। अब इसके बाद जो हम जाएंगे स्पेशलिस्ट ऑफिसर के पद पर, ऑफिसर स्केल टू में ही कई हैं, स्पेशलिस्ट ऑफिसर में जाना चाहते हो तो आपको एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से अगर आपके पास है डिग्री है तो आप इसमें अप्लाई कर पाओगे, और साथ में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स से, कम्युनिकेशन से, कंप्यूटर साइंस से है और पचास परसेंट मिनिमम नंबर है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। देखो अगर आपके पास इनमें डिग्री है, बैचलर डिग्री का मतलब बीटेक वगैरह भी चलेगा, बीटेक वगैरह है आपके पास, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग है, कोई भी डिग्री आपके पास है कम्युनिकेशन में, कंप्यूटर में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसमें जो है ना क्या होता है कि आपकी जो है ना स्पेशलिस्ट हो जाते हो, मतलब कि आपकी इसमें कंपटीशन भी फिर उतना ज़्यादा रह पाता है क्योंकि बैचलर डिग्री जिनके पास वो सब अलग अलग उसमें चले जाएंगे। अब इसमें जिनके पास इसी चीज़ में डिग्री है वही बच्चे इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो ये बात इसकी हो गई। अब देखो स्पेशलिस्ट जो ऑफिसर है उसमें कई सारे पद हैं। देखिए चार्टेड अकाउंट वालों का है, लॉ ऑफिसर के लिए है, ट्रेजरी मैनेजर के लिए, मार्केटिंग ऑफिसर के लिए, एग्रीकल्चर ऑफिसर के लिए, इन सब में स्पेसिफिक चीज़ चाहिए। मतलब कि जैसे कि लॉ ऑफिसर में अगर आप जानना चाहते हो तो आपके पास डिग्री होनी चाहिए जिसे आप एलएलबी के नाम से जानते हो। एलएलबी की डिग्री पचास परसेंट नंबर के साथ में है और दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। जैसे चार्टेड अकाउंट में जाना चाहते हो तो आपके पास सीए की डिग्री होनी चाहिए, एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये स्पेशलिस्ट ऑफिसर की बात थी। एग्रीकल्चर ऑफिसर की थी तो बैचलर डिग्री अगर आपके पास एजी में बैचलर डिग्री है जिसे आप बीएससी बीएससी एजी के नाम से जानते हो, तो अगर आपकी इसमें डिग्री है तो आप इसमें स्पेशलिस्ट ऑफिसर ग्रेड टू में जा सकते हो, दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। अब देखेंगे जो सबसे इसमें बड़ा पद है officer scale three senior manager के पद पे आप जाएंगे तो इसमें देखिए एक्सपीरियंस जो है ना पाँच साल का मिनिमम एक्सपीरियंस चाहिए और आपको बैचलर डिग्री चाहिए, पचास परसेंट नंबर मिनिमम आपके होने चाहिए और जो आपकी डिग्री है अगर आपकी डिग्री जो है ना हॉर्टिकल्चर, एग्रीकल्चर, इन सब चीज़ों तो आपको वरीयता दी जाएगी, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर आपकी किसी अन्य से भी है तो कोई दिक्कत की बात इसमें नहीं है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो मैंने आपको बता दी। हम थोड़ा सा आगे देखते हैं। तो आगे चलने की प्रक्रिया में आप यहाँ से देख सकते हैं, फ़ीस के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। देखिए दो पद थे, एक तो ग्रुप वन का था, एक था ग्रुप बी का। जो ग्रुप वन का उसमें अफसर स्केल वन, स्केल टू, स्केल थ्री थी। तो इसमें जनरल और ओबीसी वालों से लिए जाएंगे छः सौ रुपये, जनरल ओबीसी वाले छः सौ रुपये, बाकी जो रिजर्व कैटेगरी है एससी, एसटी, फिजिकली हैंडीकैप्ड वगैरह हैं तो उनसे लिए जाएंगे सौ रुपये। ये जो अपना ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तभी उसके बीच में कटवा सकते हैं, ठीक है। अब देखेंगे इसमें जो है ना, जो मल्टीपर्पज़ था ऑफिसर असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के लिए, ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के लिए, तो जो नॉर्मल बच्चे हैं उनके लिए छः सौ रुपये फॉर्म फीस, जो रिजर्व कैटेगरी के उनसे फॉर्म फीस सौ रुपये लिए जाएंगे। तो ध्यान की बात रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी। फीस भी हालांकि कुछ ज़्यादा नहीं है। अब देख लेते हैं इसका सिलेक्शन प्रोसीजर, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एग्जाम के लिए। प्री एग्जाम के बारे में बात कर लेते हैं, और वो भी मल्टीपर्पज़ वाले के लिए, ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के लिए। तो इसमें आप देख सकते हैं प्री एग्जाम में आपकी रीजनिंग, गणित आएगी, दो चीज़ें बस पूछी जाएंगी। आपका जो पेपर होगा हिंदी अंग्रेजी दोनों में आएगा। चालीस चालीस क्वेश्चन रहेंगे, चालीस चालीस नंबर के रहेंगे, टोटल अस्सी क्वेश्चन अस्सी नंबर के रहेंगे, पैंतालीस मिनट आपको टाइम मिलेगा। ये आपका प्री एग्जाम हो गया मल्टीपर्पज़ वालों के लिए। और इसमें निगेटिव मार्किंग भी रहेगी, निगेटिव मार्किंग भी आपकी रहने वाली है, ठीक है। थोड़ा सा और आगे देखेंगे। अब देखिए प्री एग्जाम की बात करें ऑफिसर स्केल वन के लिए, रीजनिंग और गणित दो चीज़ें, बाकी सब सेम है इसके लिए। थोड़ा सा और आगे देखते हैं। अब हम आगे बढ़ने की श्रृंखला में मेन एग्जामिनेशन की, ये हमने प्री की बात कर ली थी। अब हम देखते हैं मेन एग्जामिनेशन, ये भी आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का होने वाला है, ठीक है। तो देखो जो बच्चे मेन प्री को क्वालिफाई कर लेंगे, ठीक है, ये लोग एक कट ऑफ सेट करेंगे, उस कट ऑफ से ज़्यादा आपके नंबर आ जाते हैं तो ये लोग आपको सिलेक्ट कर लेंगे मेंस के लिए। और प्री के जो भी नंबर आएंगे वो फाइनल मेरिट लिस्ट में काउंट नहीं होंगे। एक बार और मैं आपको बता दूं, प्री में सिर्फ आपको क्वालिफाई करना, इतने नंबर लेके आने कि आप मेंस एग्जाम देने के लायक हो जाओ, ठीक है। तो ये बात इसमें हो गई। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। देखिए अब इसमें ऑब्जेक्टिव टेस्ट मेंस एग्जाम की बात करेंगे, जो आपके मल्टीपर्पज़ ऑफिस असिस्टेंट की पोस्ट है उसमें क्या क्या आएगा। मेंस एग्जाम में कई सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। रीजनिंग आएगी, computer knowledge, general awareness, English language, Hindi language और आपको जो है न्यूमेरिकल एबिलिटी, ठीक है। तो इस तरह आपके टोटल क्वेश्चंस आपके कितने हो गए, दो सौ क्वेश्चंस हो गए, दो सौ मार्क्स हो गए आपके, ठीक है। तो ये बात यहाँ से हमने देख ली। तो आगे बढ़ने से, और इसमें टोटल आपको दो घंटे का टाइम मिलने वाला है। जो आपका ऑफिस स्केल वन की जो पोस्ट है उसमें क्या आएगा मेंस एग्जाम में, reasoning, computer knowledge, general awareness, general अंग्रेजी और हिंदी और गणित आपकी। पेपर जो आपका रहेगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा। आप यहाँ से देख सकते हैं दो सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर के, दो घंटे का आपके पास टाइम रहने वाला है। थोड़ा सा आगे देखते हैं।
सिंगल लेवल एग्जामिनेशन ऑब्जेक्टिव जो आपका officer scale two general banking officer के लिए। देखिए जो स्केल टू का था उसमें स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स भर्ती हो रहे थे, तो हम देखेंगे अगर आप जनरल बैंकिंग ऑफिसर के लिए भर्ती हो रहे हो तो reasoning, computer knowledge, financial awareness, Hindi और अंग्रेजी, और आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मतलब गणित और डाटा इंटरप्रिटेशन, हिंदी अंग्रेजी दोनों में आपका पेपर रहने वाला है। 200 नंबर्स का टोटल क्वेश्चन रहेंगे, 200 क्वेश्चन रहे, दो घंटे का आपको टाइम मिलने वाला है। अब इसके बाद हम यहाँ से देखने वाले हैं, अगर आप ऑफिस असिस्टेंट स्पेशलिस्ट कैडर के लिए अगर आपने अप्लाई किया है, ठीक है, तो स्पेशलिस्ट कैडर मतलब कि आपने लॉ के लिए किया है, चार्टर्ड अकाउंट के लिए है, एग्रीकल्चर के लिए किया है, तो जो आपका प्रोफेशनल नॉलेज जैसे आपने सीए के लिए किया, चार्टर्ड अकाउंट, तो आपके पास सीए का जो नॉलेज है उसके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर के होंगे। इसके अलावा रीजनिंग जैसे आपने लॉ के लिए किया तो यहाँ पर प्रोफेशनल नॉलेज में आपका लॉ से रिलेटेड, एलएलबी से रिलेटेड आपकी चीज़ें पूछी जाएंगी। और रीजनिंग, फाइनेंशियल अवेयरनेस, अंग्रेजी लैंग्वेज, हिंदी, कंप्यूटर नॉलेज और जो है ना गणित और डाटा इंटरप्रिटेशन, तो 240 क्वेश्चन रहेंगे, टोटल 200 नंबर आपके रहने वाले और ढाई घंटे का आपके पास टाइम मिलने वाला है। अब देखिए जो ऑफिस असिस्टेंट जो आपका थ्री का ग्रेड था, जो एक सीनियर मैनेजर था आपका, तो उसके लिए क्या होने वाला है आप थोड़ा सा यहाँ भी आपको बताना चाहेंगे। रीजनिंग आएगी, कंप्यूटर आएगा, फाइनेंशियल अवेयरनेस आएगी, अंग्रेजी लैंग्वेज रहेगी, हिंदी लैंग्वेज रहेगी। एक बात मैं आपको और बता दूं, जो भी मेंस एग्जाम है उसमें आपको या फिर अंग्रेजी लैंग्वेज एक चूज करनी है या आपको हिंदी लैंग्वेज, किसी एक में आ, किसी एक का आपको पेपर देना, दोनों का नहीं देना। आपको हिंदी आती है आप हिंदी लैंग्वेज का पेपर दीजिए, आपको अंग्रेजी आती है आप अंग्रेजी लैंग्वेज का पेपर दीजिए। दिस इज नॉट मैंडेटरी, ठीक है। You have to only choose one option, either Hindi और इंग्लिश, ठीक है। देखिए यहाँ पर लिख भी रखा, candidate can opt either four A और फोर बी। फोर ए का मतलब है अंग्रेजी हिंदी और फोर बी का मतलब हिंदी और फोर ए का मतलब अंग्रेजी है, तो कोई एक आपको चूज करना है, ठीक है। जब ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो आपको ये ऑप्शन भी रहेगा, तो वहाँ से आप चूज कर सकते हैं। आगे देखेंगे तो 200 क्वेश्चंस रहेंगे, 200 नंबर आपके, तो दो घंटे का आपके पास टाइम मिलेगा। आगे थोड़ा सा देखने वाले हैं इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपकी रहने वाली वो सारी की सारी हम देखेंगे। देखिए पेनल्टी लिख रखा है आपकी जो है ना इसमें रहेगा to all pre mains and single stage, मतलब कि जो भी आपके प्री एग्जाम होगा या आपका जो मेंस एग्जाम रहेगा उसमें आपका रहने वाला है, नेगेटिव मार्किंग आपकी रहेगी। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं हम, कट ऑफ स्कोर के बारे में थोड़ा सा आपको बताएं। ईच कैंडिडेट हम पहले देख रहे हैं फॉर ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज के लिए, each candidate will require to obtain minimum score in each test of online main examination to be consider as short list. देखिए इसमें वही कहा गया है कि प्री में आपको सिर्फ इतना कम से कम लेके आना है कि आप शॉर्ट लिस्ट हो जाएं और जो आपके मेंस में आएंगे उसके हिसाब से आपको मेरिट लिस्ट में रखा जाएगा। अब ऑफिसर स्केल वन के लिए आपका क्या है, जो आपके जो है ना मेंस एग्जाम में जो नंबर है और जो आपके इंटरव्यू में रहेंगे तो उनके बेस पर आपको जो है ना कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड फॉर इंटरव्यू दोनों के नंबर मिला के आपको जो ना बनाई जाएगी एक फाइनल मेरिट लिस्ट। और सेम वैसे ही है स्केल टू स्केल थ्री के लिए, दोनों चीज़ें सेम हैं।
थोड़ा सा और आगे पढ़ते हैं हम। स्कोर ऑब्टेन, ये कुछ खास बात नहीं है। देखिए इसमें score obtain in the online examination pre mains will be normalised. ये आपके जो नंबर आएंगे ये सारे नॉर्मलाइज क्यों, क्योंकि अलग अलग शिफ्ट में आपके पेपर होंगे, तो नॉर्मलाइजेशन के बाद जो आपकी बनेगा उसमें आपको दिया जाएगा। फाइनल मेरिट लिस्ट में वही नंबर काउंट किए जाएंगे। आप यहाँ से देख सकते हैं mark obtain only in the main examination will be consider for final merit list. ये बात मैं आपको बताई मल्टीपर्पज़ वालों के लिए। और ऑफिसर स्केल वन के लिए आपका क्या था, जो आपके मेन एग्जामिनेशन में जो मार्क्स आए short listing for interview and then final merit list आपकी दोनों की बनाई जाएगी, ठीक है। और स्केल थ्री के लिए क्या है, marks obtain in the single level examination will be considered for short listing for interview and final merit list. तो ध्यान रखिएगा आपके जो मेंस के मार्क्स हैं वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण इसमें रहने वाले हैं। एग्जामिनेशन सेंटर आपके ऑल ओवर इंडिया रहने वाले हैं। और देखिए कुछ बच्चों को इसमें प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग भी दी जाए, जिसे पीईटी के नाम से जाना जाता है। ये आरआरबी आपकी अरेंज करेंगी। देखिए किन किन बच्चों को मिलेगा आप यहाँ से देख सकते हैं। एसटी वाले बच्चों को, एससी वाले बच्चों को, माइनॉरिटी कम्युनिटी हैं जो एक्स सर्विस में भूतपूर्व फौजी हैं, जो फिजिकली हैंडीकैप्ड वगैरह हैं, उन बच्चों को जो है ना इसकी जो है ना ट्रेनिंग, प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग दी आरआरबी देगी। तो आप इसे ज़रूर ऑनलाइन जब फॉर्म भरा जाएगा तो उसमें टिक कर देना कि हाँ मुझे चाहिए पीईटी, तो आपको दी जाएगी। ये सेंटर आप देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ centre, Warangal, Lucknow, Mandi, Jammu, Ranchi, all over India इसके सेंटर यहाँ यहाँ पर आपको प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग मिलेगी। थोड़ा सा और आगे देखेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वैसे मोस्टली हम डिस्कस कर चुके हैं। Interview applicable for the post of officer scale one, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। थोड़ा सा और आगे देखेंगे, आगे बढ़ने की श्रृंखला में हम देखते चलते हैं जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं उनके बारे में। लाइन जो आपके एप्लीकेशन चलेंगे वो 18 जून से आपके शुरुआत होकर चलेंगे 4 जुलाई तक। तो ध्यान रखिएगा इन दोनों के बीच में जितनी जल्दी हो सके हो सके आप अपने एप्लीकेशन भर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ से एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप देखिए दो फॉर्म भर सकते हो। आप ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के फॉर्म भर सकते हो और आप ऑफिसर स्केल वन या स्केल टू या स्केल थ्री का फॉर्म भर सकते हो। कहने का मतलब दो फॉर्म भर सकते हो। आप एक साथ ऑफिसर स्केल वन, स्केल टू और स्केल थ्री के नहीं फॉर्म भर सकते हो। आप या फिर चूज कर लो ऑफिसर असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ चूज कर लो और साथ में ऑफिसर स्केल वन चूज कर लो, या फिर मल्टीपर्पज़ भर दो और स्केल टू भर दो, या फिर ऑफिसर असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ भर दो और स्केल थ्री भर दो। तो आप दो फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। लेकिन ऑफिसर स्केल में ही आप दो फॉर्म नहीं भर सकते हो। ऑफिस असिस्टेंट या फिर किसी ऑफिसर स्केल वन टू थ्री किसी का भी फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। ये बात यहाँ से लिखी है तो मैंने आपको बता दी है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी। और डेट ऑफ ऑनलाइन के बारे में हमने चर्चा कर दी है। अब मोस्टली चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट I B P S dot N I C dot in है। उस वेबसाइट पर जाकर आप अपना फॉर्म इसमें भर पाएंगे। ये देखिए W W W dot I B P S dot in है, इस पर जाकर आप अपना ऑनलाइन फॉर्म भर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपकी सारी जो दिक्कतें हैं वो सॉल्व हो गई होंगी, सारी क्वेश्चंस का आपको जवाब मिल गया होगा। आप इसका जो है ना सिलेबस देख सकते हैं जाके sarkari syllabus dot com पर, वहाँ पर आपको जो है ना इसके नोटिफिकेशन, आपके ओल्ड पेपर्स वगैरह, ठीक है, और इसका डिटेल सिलेबस आपको वहाँ पर डिटेल सिलेबस आपको मिल जाएगा। और इसका जो ऑनलाइन एक आपको डेमो वीडियो भी है, आपको एग्ज़ाम कैसे देना, ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाला है, उसका एक डेमो वीडियो भी आपको मिल जाएगा, ओल्ड पेपर आपको मिल जाएंगे, डिटेल सिलेबस आपको मिल जाएगा और नोटिफिकेशन का लिंक भी मिल जाएगा। और आपको ये भी पता लग जाएगा कि आपकी किस स्टेट में कितनी कितनी वैकेंसी है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको इस वेबसाइट पर जाकर आप जाके देख पाएंगे कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके वहाँ से देख पाएंगे कि आपके किस स्टेट में कितनी वैकेंसी, डिटेल वैकेंसी वहाँ से आप देख पाएंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों यारों मित्रों के साथ में शेयर कीजिए। हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।